शिव शिव शंभो हर हर महादेव।
शिव शिव शंभो हर हर महादेव।
ॐ नमः नमस्ते वासुदेवाय। नमः सङ्कर्षणाय च। प्रद्युम्नायानिरुद्धाय सात्वतां पतये नमः। अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचंद्रं भजे। भगवान श्री shankaracharya जी के द्वारा रचित अच्युताष्टकम की चर्चा हम लोग कर रहे हैं। अच्युतम केशवम रामनारायणम कृष्णदामोदरम। अब कृष्ण दामोदरम की चर्चा हम लोगों ने की और ये पाया कि अगर दार्शनिक दृष्टिकोण से देखें तो प्रत्येक सनातनी कृष्ण दामोदर है, क्योंकि उसके कमर में, उदर के पास, नाभि देश में काला धागा बांधा ही जाता है, जिसको करधनी कहते हैं। लेकिन हम बचपन में माता के द्वारा बांधे गए इस धागे को ध्यान से देखते नहीं हैं। यशोदा माता ने भी भगवान श्री कृष्ण को किसी कारण से बांध दिया था। हमारी माता भी हमको काले धागे से बांध देती है, लेकिन उस पर हम विचार नहीं करते कि भगवान तो एक ही दिन के लिए बंधे और दामोदर कहला गए, और हम उस धागे को जाने कितने दिनों तक पहने रहते हैं, बांधे रहते हैं, लेकिन हम दामोदर नहीं बन पाते। इसलिए नहीं बन पाते क्योंकि ध्यान ही नहीं देते कि ये भी एक बात है। हमारे जीवन में जाने कितनी ऐसी वस्तुएं आ रही हैं और जा रही हैं, जिनमें से किसी एक पर भी अगर हम ध्यान से देख दें तो वो हमारी पहचान बन जाए, हमको उसी से बहुत कुछ प्राप्त हो जाए। लेकिन बड़े-बड़े अवसर हमारे सामने आते हैं, जाते हैं, और हमको पता भी नहीं चलता है कि इतना बड़ा अवसर हमारे सामने आया और चला भी गया। दृष्टि का अभाव।
तो हम लोगों ने देखा कि भगवान श्री कृष्ण जो अव्यक्त हैं, जो व्यापक हैं, वो भी माता के प्रेम के वशीभूत होकर के बन गए। भक्त प्रेम अवश्यता दिखाने का उनका ये उपक्रम था और उन्होंने बखूबी दिखाया कि विरुद्ध धर्म का भी आश्रय परमात्मा ले लेते हैं अगर कोई प्रेम का प्रदर्शन करे तो। लेकिन कोई प्रेम का प्रदर्शन करना ही नहीं चाहता। हम छोटे-छोटे जो ईश्वर हैं, छोटे-छोटे जो मालिक हैं, उनकी जी हजूरी करते हैं, लेकिन जो सबका ईश्वर है परमेश्वर, उसकी जी हजूरी करने में पता नहीं क्यों हमको समस्या हो जाती है। हम उसकी जी हजूरी नहीं करना चाहते, उसकी सेवा नहीं करना चाहते। शायद हमको ये विश्वास ही नहीं है कि इसकी सेवा से हमें कुछ प्राप्ति होगी। छोटे-छोटे जो ईश्वर हैं उनकी सेवा करके हमको भरोसा है कि ये हमको कुछ दे देंगे, लेकिन परमेश्वर हमको कुछ दे देगा हम भरोसा नहीं कर पाते। लेकिन भगवान लीला दिखा करके हमको बताते हैं कि भक्त के प्रेम के पराधीन मैं हूँ। वो कोई भी हो, वो यशोदा हो ना हो, वो कोई और भी हो सकता है, वो गोपी भी हो सकती है। यशोदा तो नंद की पत्नी है, लेकिन वृंदावन में दूसरी भी गोपियां हैं। वो गोपियां भी अगर प्रेम करती हैं तो भगवान उनके भी पराधीन हो जाते हैं। तो ये बात नहीं है कि कोई विशिष्ट व्यक्ति ही अगर भगवान का भजन करेगा, भगवान को प्रेम करेगा, उनकी परिचर्या करेगा तो भगवान उनके ऊपर प्रसन्न होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। वही विशिष्ट हो जाएगा जो भगवान की सेवा करेगा। तो ये तो एक बात हुई। फिर हम लोगों ने ये चर्चा की कि ये जो करधनी है इसको sanskrit भाषा में मेखला कहते हैं। फिर बात आई कि इसमें जो गांठ लगती है उसको नीवी कहते हैं। और फिर नीवी से चर्चा चली कि लोग कैसे भ्रम में पड़े रहते हैं। जो श्रृंगार के रसिक हैं, श्रृंगार प्रिय, वो श्रृंगार में ही भूले हुए हैं।
श्रृंगार रस उनको लुभाता है। और इसीलिए हम लोगों ने चर्चा की, नरहरि नाम के जो कवि हो गए हैं उन्होंने एक श्रृंगार शतक लिखा है। श्रृंगार शतक में वो लिखते हैं कि जो रागी है, संसार के प्रति जिसका राग है, विरागी नहीं, रागी, उसके तो, उसके पास तो कदम कदम पे मुक्ति है। जो विरागी है उसकी मुक्ति तो एक बार मिलती है, और जो रागी है उसकी मुक्ति रोज है। ऐसा कह के अपना मन बहला रहे हैं। कैसे है? तो कह रहे हैं मानो मुक्तिमुपागतः प्रथमतः पश्चान्मिलच्चेतसोर मौनम मुक्तिमुपागतम नरहरेर मुक्तिंगता कंचुकी नीवी मुक्तिमुपागता रतिरसे मुक्तिंगताः कुन्तलाः मुक्तिक्षेत्रमिदं महत्परिचितं मुक्ते सुखम रागिणः। रागी को मुक्ति के कितने सुख हैं, कदम कदम पे मुक्ति है। क्या कैसे समझा के बताओ। तो कहा देखो, जैसे ही वो अपनी प्रेयसी से मिलने के लिए कदम आगे बढ़ाता है, वैसे ही उसका जो मान है वो मुक्ति पा लेता है, क्योंकि प्रेम में मान रहता नहीं है। जो मान है वो विगलित हो जाता है। प्रेम में नेम नहीं कहते हैं, माने मर्यादा नहीं। तो जैसे ही वो अपनी प्रेयसी से मिलने के लिए चलता है, वैसे ही सबसे पहले उसका मान समाप्त हो जाता है। फिर वो प्रेयसी मान करती है और इसको फिर मनाना पड़ता है, झुकना पड़ता है। जो भी प्रेमी है अपने प्रेमास्पद के सामने उसको झुकना ही पड़ेगा। बिना झुके प्रेम आगे बढ़ेगा नहीं। अगर आप अपनी गरिमा महिमा में रहेंगे तो प्रेम नहीं बढ़ सकता। प्रेम के लिए तो आपको झुकना पड़ेगा। तो जैसे ही आप प्रेम करने चलते हैं सनोज बाबा, वैसे ही सबसे पहले आपका मान मुक्ति पा जाता है। खत्म। अब मान की इच्छा मत करो, अब प्रेम में जा रहे हो, वहाँ लतखोर बनना पड़ेगा आपको। नहीं, इश्क करने के लिए काफ़ी कलेजा ही नहीं, आशिकों की चांद भी मजबूत होनी चाहिए। <laughs> तो ये रास्ता ही ऐसा है जिसमें मान की इच्छा किसी को नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहले जैसे ही कोई प्रेम करने चलता है, वैसे उसका मान मुक्ति पा जाता है। मानो मान उपागतः।
और पश्चान मिलत चेतसोर मौनम, उसके बाद जो उसकी मन की शांति है, चित्त का जो मौन है, उसके मन की शांति, वो मुक्ति पा जाता है, क्योंकि प्रेम में शांति नहीं मिलने वाली। एक के बाद एक ऐसी परिस्थितियां बनती जाएंगी कि आप उसमें चलते जाएंगे। प्रेमी जो है उसकी विशेषता क्या है कि वो हर कदम पे आपके प्रेम की परीक्षा लेगा कि हमको प्रेम करते हैं कि नहीं। ये परीक्षा हर कदम पे होगी और आप कितनी परीक्षा दोगे, उसकी भी तो सीमा है। रोज परीक्षा होगी, रोज आपके ऊपर आशंका होगी, शंका होगी, और आपको रोज सफाई देनी पड़ेगी। रोज आपको अपने आप को सिद्ध करना पड़ेगा कि नहीं नहीं, मैं, मैं तो बस आप ही को समर्पित हूँ, आपके सिवा तो संसार में मैं किसी को जानता नहीं। तो आप कितना, आखिर सफाई कोई कितना करेगा? तो उसके चित्त की जो शांति है वो समाप्त हो जाएगी। आप कुछ करें ना करें इससे कोई मतलब नहीं, वो आपके ऊपर आरोप हो जाएगा और आप कुछ नहीं कर सकते, सिवाय हाथ जोड़ने के, सिवाय समर्पण अपना दिखाने के कुछ नहीं कर सकते, कोई तर्क ही नहीं। तो सबसे पहले आपका मान मुक्ति पाया और उसके बाद आपके चित्त की शांति। चेतसोर मौनम मुक्ति मुपागतम, जो चित्त का मौन है, शांति है, वो मुक्ति को प्राप्त हो गया। नरहरे है, नरहरि कवि कह रहे हैं। और फिर उसके बाद मुक्तिंगता कंचुकी, मान लीजिए आपका सब काम सही है, प्यार और आगे बढ़ रहा है, तो मुक्तिंगता कंचुकी, अब रति की ओर आगे जा रहे हैं। जब रति की ओर आगे बढ़ेंगे तो कंचुकी माने कुर्ता, वो मुक्ति को प्राप्त कर लेगा। और नीवी मुक्ति मुपागता रति रसे मुक्तिंगता कुंतला, जो कुंतल है, आभूषण, यहाँ आभूषणों का उपलक्षण है, वो मुक्ति को प्राप्त कर लेगा, वो आपसे छटक जाएगा। और नीवी मुक्ति मुपागता, यही नीवी शब्द के कारण हम लोग ये श्लोक पढ़ रहे हैं कि नीवी क्या होती। तो नीवी माने लहंगे की गांठ, पैजामे की गांठ, वो मुक्ति को प्राप्त कर लेगी, वो खुल जाएगी। इसलिए कह रहे हैं कि मुक्ते सुखम रागिणः, मुक्ति का जो सुख है वो रागी को ज़्यादा है। हर कदम पे मुक्ति, हर कदम पे मुक्ति।
श्रृंगार शतक है, श्रृंगार की बात श्रृंगार के शब्दों में कही जा रही है, लेकिन समझने वाले के लिए इशारा काफ़ी होता है कि ये परिस्थिति बनेगी अगर इस राह में जाओगे तो। देख लो जैसा आपका मन। एक धनद नाम के कवि हो गए हैं, वो भी कुछ इसी तरह की बात अपने श्रृंगार शतक में कह रहे हैं। बहुत से लोगों ने श्रृंगार शतक लिए हैं। असल में भर्तृहरि ने तीन शतक लिखे, नीति शतक, वैराग्य शतक और श्रृंगार शतक। तो बहुत लोकप्रिय हो गए वो शतक। शतक माने सौ सौ श्लोकों के ग्रंथ। तो उसके बाद बहुत से लोगों ने इन तीन विषयों पर शतक बनाए। तो उन्हीं में से एक धनद नाम के कवि हैं, बहुत बड़े कवि हैं, जो अपने यहाँ हम लोग और भक्त भी हैं। ऐसा नहीं कि श्रृंगार शतक लिखा है तो बहुत श्रृंगारी रहे। भर्तृहरि भी श्रृंगारी नहीं रहे, बहुत बड़े विद्वान रहे। तो ये जो अपने यहाँ पराम्बा राजराजेश्वरी की आरती हम लोग गाते हैं, ये भी धनद कवि की रची हुई है। धनदाभिध कविरिच्छति मम चेतः सततम अम्बा मम चेतः सततम तिष्ठतु चरण समीपे। धनद नाम का कवि ये इच्छा कर रहा है कि हमारा जो चित्त है वो आपके चरणों के समीप सदा बैठा रहे। तो जो रागी होगा वही अच्छा विरागी हो सकता है। जो रागी अच्छा नहीं होगा वो विरागी क्या अच्छा होगा? नहीं, जो अच्छा खाता होगा वही अच्छा पहलवान हो सकेगा। जिसको भोजन पचता ही नहीं है वो क्या पहलवान बनेगा? नहीं, पहलवान बनने के लिए अच्छा भोजन पचने वाला, पचाने की ताकत होनी चाहिए। तो ऐसे ही जो अच्छे रागी होते हैं बाद में वही लात खा के विरागी अच्छे बन जाते हैं। पहलवान भी जो ज़्यादा मार खाता है वही अच्छा पहलवान आगे चल के बनता है। तुलसीदास जी का क्या था, रत्नावली में ऐसा मन उनका अटका कि मायके चली गई तो रहा नहीं गया। वर्षा की रात थी, रह नहीं सके, बरसते पानी में निकल गए, बीच में नदी पड़ गई, उफना रही थी। सोचा कि क्या करें, चिता की लकड़ी को पकड़ करके पार कर लिया। और जब वहाँ गए तो दरवाज़ा तो बंद था। अब रात को अगर खटखटाते हैं तो जो सास ससुर हैं, घर वाले दूसरे हैं, वो सब जानते हैं, तो इसलिए खिड़की से घुसने का प्रयास किए। सांप लटका था, उसी को पकड़ के चढ़ गए। ये सब हुआ। और जब रत्नावली सो रही थी आराम से, उसको कुछ पीड़ा नहीं थी, जब उसको उठाया तो उसकी नींद खराब हो गई। उसने कहा, अरे ये क्या अभी आ रहे हैं? कहा, बस तुम्हारे बिना रहा नहीं गया। अब उसको तो नींद आ रही थी, उसने कहा ये बिना मतलब का प्यार दिखा रहे हैं। तो बोल पड़ी कि इतना प्यार अगर भगवान से करते तो भगवान मिल जाते। तो बात लग गई, उसने रुचि नहीं दिखाई। बात लग गई तो निकल पड़े कि भगवान ही से प्रेम करेंगे, और किया और भगवान आ गए, मिल ही गए उनको। तो जो अच्छा रागी होगा वही अच्छा विरागी भी बन सकता है। जो अच्छा रागी नहीं है वो क्या विरागी बनेगा। तो दनद नाम के कति कवि कहते हैं, द्वारे नूपुरमुच्च गोपुरमुखे कांचीं रणत्कारिणीं हारो द्वार चतुष्पथे पथि परे कर्णोत्पलं भृंगमत् प्रेयो मंदिरमित्यवत्य मुमुचे तन्व्या शिरोभूषणं व्यालोके तु परस्परं विगलिता नीवी स्वयं बंधनात्। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं एक एक चीज़ छूटती चली जा रही है। वहाँ वो मुक्ति शब्द से कह रहे थे, यहाँ पे छूटने के शब्द से कह रहे हैं। कह रहे हैं सबसे पहले क्या हुआ, जब नायिका या नायक मिलने के लिए चला अपने प्रियतम से, तो सबसे पहले नूपुर, पाँव का पायजेब, उसमें घुंघरू लगे रहते हैं, तो जब कोई चलता है तो छम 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 धीरे धीरे बजता है। तो द्वारे नूपुरम, अब महल में जाना है किसी के घर में, तो जब पहला द्वार आता है बाउंड्री वाल वाला, वहाँ पर पहुँचे तो छम छम आवाज़ आ रही थी। तो सोचा कि और लोग जान जाएंगे, तो सबसे पहले नूपुर ही निकाल के छोड़ दिया। तो द्वार पे नूपुर ने साथ छोड़ दिया। उच्च गोपुर मुखे कांचीम, अब चले तो धीरे धीरे, लेकिन अब ऊंचे चढ़ना है, ऊंचे चढ़ना है, तो ऊंचे चढ़ने पर पैर जब ऊपर उठाएंगे तो कमर तक उसका प्रभाव जाएगा। तो वहाँ कांची करधनी रणत्कारिणी, उसमें भी घुंघरू घुंघरू लगे हैं, वो भी आवाज़ करती है, तो उसको निकाल के रख दिया। और हारो द्वार चतुष्पथे, अब द्वार पर आगे आए कक्ष के प्रकोष्ठ के बाहर, तो हारहा, हार में भी घुंघरू लगे हैं, वो भी टकरा रहे हैं एक दूसरे से, तो आवाज़ हो रही है, तो उनको उतार के रख दिया। पथि परे कर्णोत्पलम, और कान में जो उत्पल लगा है पत्थर रत्न, वो भी परस्पर टकरा करके ध्वनि कर रहे हैं, तो उनको उतार दिया।
इस तरह से प्रेयो मंदिर, प्रेम के मंदिर में पहुंच गए और वहां प्रेयो मंदिरमित्यवत्य मुमुचे तन्व्या शिरोभूषणम, तन्वी जो है उसने सिर का आभूषण निकाल करके रख दिया, माथ बेंदी जो लगी रहती। और व्यालोके, जब आलोक समाप्त हुआ तो परस्परम विगलिता नीवी स्वयं बंधनात्, नीवी जो है वो खुल गई। तो ये जो है एक एक करके जो बंधन है जिन्होंने हमको बांध रखा है वो सब विगलित होते चले जाते हैं। तो जो भोग है वो भोग क्या है? मुक्ति का मार्ग है। ऐसा ये कहना चाहते हैं कि इसमें एक एक चीज़ छूटती चली जाती है, इससे बड़ा त्याग क्या होगा। तो इसी में सुख ले रहे हैं मुक्ति का। तो जो जहाँ है वहीं के अनुसार सोच करके अपने मन को तसल्ली देता है। तो खैर नीवी शब्द आया तो नीवी शब्द देख करके आपको ये बताने के लिए कि नीवी क्या होती है, ये श्लोक हमने आपको सुना दिए। अब अपने लोग आगे चलते हैं। वैसे रघुवंश के छठवें सर्ग में भी नीवी शब्द का प्रयोग कालिदास जी ने किया है, जहाँ पर राजा अज और इंदुमती का विवाह हो रहा है। तो वहाँ पे जब बारात आ रही है उस समय का वर्णन बहुत सुंदर किया है। बारात आ गई, स्वयंवर हो गया। स्वयंवर में इंदुमती ने अज के गले में माला डाल दी और फिर दोनों की शोभा यात्रा निकली। उस शोभा यात्रा को देखने के लिए महिलाओं में बड़ी उत्सुकता, महिलाएं कुतूहल प्रिय होती हैं, उनको देखने की बड़ी इच्छा होती है। तो वो झरोखों से लग गईं। झरोखों में जालियां लगी रहती हैं ताकि अंदर का व्यक्ति बाहर देख सके, बाहर का व्यक्ति अंदर ना देख सके। उसकी ऐसी तिरछी, जैसे आपके स्नानागार में ऐसे ऐसे बल्ले वो लगे रहते हैं कि माने रोशनी आ सके लेकिन कोई देख ना सके, हवा जा सके लेकिन कोई देख ना सके। तो ऐसे ही गवाक्ष बने रहते थे, महलों में जालियां बनी रहती थी। उस जाली से ऊपर वाला व्यक्ति नीचे देख सकता था, नीचे वाला ऊपर क्या है नहीं देख सकता था। तो वो गवाक्ष बने हैं, जालियां लगी हुई हैं। <clears throat> ये जाली कोई आज से थोड़े बनी है, ये कालिदास लिख रहे हैं, इसका मतलब रही होगी। कह रहे हैं जालांतर प्रेषित दृष्टिरन्या प्रस्थान भिन्नाम नवबंधनीवीम नाभिप्रविष्टाभरण प्रभेण हस्तेन तस्थौ अबलम व्यवासः। कई महिलाओं का वर्णन किया है कि वो ऐसे तो वैसे वैसे। एक का वर्णन है, कह रहे हैं कि जालांतर प्रेषित दृष्टिरन्या, वो जो जाली है उसके अंदर से अपनी नज़र को उस दृश्य पर भेजने वाली जो अन्या है, कोई एक दूसरी महिला है, प्रस्थान भिन्नाम न बबंध नीवीम, वो कपड़े पहन रही थी, इतने में पता चला कि शोभा यात्रा निकल चुकी, तो गांठ बांधने का उसको ध्यान नहीं रहा। नाभि प्रविष्टाभरण प्रभेण हस्ते न तस्थौ अवलंब्य वासः, वो बिना नाड़ा बांधे ही कपड़ा हाथ से ही पकड़ करके जाली पे आ गई और वहां से दृश्य को देखने लगी। कुतूहल। तो यहाँ पर नीवी शब्द का प्रयोग उन्होंने किया कि प्रस्थान भिन्नाम न बबंध नीवीम, तो नीवी तो है, ये तो बांधनी पड़ेगी। अरे नीवी जो है नाड़ा, ये कोई प्राक वो नहीं है किया हुआ, ये तो प्राकृतिक है। जब हम जन्म लेते हैं तो नाभि में तो नाड़ा लगा ही रहता है, उसको काट के हटाते हैं और काट के हटाने के बाद ज़िंदगी भर नाड़ा बांधते रहते हैं। तो आपको बंधन चाहिए। ये तो कोई विलक्षण ही महापुरुष होता है जो बंधन को छोड़ करके दिगंबर हो जाता है। संसार में रहने वाले को नाड़ा बांधना ही पड़ेगा, क्योंकि नाड़ा काटा है उसने, लेकिन अभी काट कटा नहीं है। जन्म हुआ तो माता से आप जुड़े हुए थे एक नाल के द्वारा, जैसे कमल की नाल होती है तो वो कमल के फूल से जुड़ी हुई होती है, ऐसे ही आप फूल थे और आप, आपकी माँ जो है वो सरोवर थी, उससे एक नाल जुड़ी हुई थी आपकी। तो आपने माने भगवान ने क्या किया, भगवान ने कहा कि भाई आप जा रहे हो संसार में, संबंध बनाओ, तो संबंध तुम्हारा माँ के साथ जुड़ा रहेगा, क्योंकि तुम संबंध की इच्छा कर रहे हो। तो भगवान ने जोड़ करके भेजा। आपने क्या किया, आपने माने आपके परिजनों ने, उन्होंने नाला को काट दिया, कहा नहीं कोई संबंध की जरूरत नहीं, तुम असंग बनो। हम नाड़ा काट दिया, लेकिन काटने के बाद भी हमारे महापुरुषों ने, हमारे पूज्य पुरुषों ने, हमारे जो वडील हैं बुजुर्ग, उन्होंने हमको असंग रहने की शिक्षा पहले पहले दी। सबसे पहले जात कर्म में यही काम हुआ कि नाड़ा काट दिया गया, नालच्छेद हुआ। तो नालच्छेद करके संबंध मत बनाओ, ये संबंध जो हैं तुमको दुनिया में दुख देंगे, पूरी ज़िंदगी दुखी रहोगे। जितने ज़्यादा संबंध बनाओगे सांसारिक, उतने ही समस्याएं तुम्हारी होंगी। आज इनके यहाँ समस्या है, आज इनके जितने संबंध जिसके हैं उतने ही ज़्यादा वो दुखी है, क्योंकि उतना ही उसको निभाना पड़ता है।
आज तीज है तो त्यौहार है, इनके यहाँ जाना है, उनके यहाँ मरनी हो गई है, उनके यहाँ करनी हो गई है, उनके यहाँ ये होना है। आप संबंध ही निभाते रहो। जो नेता लोग हैं, जहाँ से कार्ड आया वहाँ जाना है उनको संबंध निभाने के लिए। अब वो परेशान हैं, दिन में पाँच पाँच दस दस पंद्रह पंद्रह जगह जा रहे हैं, रात एक बजे दो बजे तक विवाह में जा कर के अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। एक नेताजी के घर में हम गए तो उन्होंने अपनी डायरी दिखाई, पिछले पच्चीस साल की डायरी, और उसमें विवाह के अवसरों पर पंद्रह पंद्रह बीस बीस जगह पे गए हैं। सबका लिखा है उन्होंने, कितने बजे इनके यहाँ गया, इतने बजे इनके यहाँ गया, इनके इतने बजे इनके यहाँ गया। इतना मैंने संबंध निभाया है स्वामी जी, ये देखिए प्रमाण है उसका, ये वो दिखा रहे हैं। लेकिन हमने कहा तो फिर इससे फ़ायदा है क्या? कुछ फ़ायदा नहीं। अब वो पछता रहे हैं कि मैंने संबंध क्यों निभाए, मैंने तो निभाया, लोग नहीं निभाते हैं, लोग बदला नहीं देते हैं। मैं जब गया तो मेरे यहाँ भी लोगों को आना चाहिए, लेकिन उतने लोग नहीं आते हैं। तो अपेक्षा हो जाती है संबंधों में, अपेक्षा बुद्धि होती है, और अपेक्षा बुद्धि ही दुख का कारण बन जाती है। इसलिए जब किसी से संबंध बनाओ तो अपेक्षा मत रखो। जिसमें अपेक्षा होगी वो संबंध आपको दुख देगा, और जिसमें अपेक्षा नहीं होगी वो संबंध ना होने जैसा ही है, माने हो करके भी नहीं जैसा है। अपेक्षा मत करो। आप अपेक्षा करेंगे कि ये हमारे लिए अमुक चीज़ कर देगा तो जान लो कि कोई कुछ आपके लिए करने वाला नहीं है। एक दो बार कर दे तो बात अलग है, लेकिन आपकी अपेक्षाओं पे खरा तो उतरेगा नहीं तय, क्योंकि उसका भी अपना जीवन है। आपने जाने क्या अपेक्षा उससे बना रखी है, उसकी भी अपनी प्रकृति है, उसके भी अपने भाव हैं, तो वो अपने अनुसार रहेगा। दुनिया का हर व्यक्ति अपने अनुसार रहता है, दूसरे के अनुसार चल पाना बहुत मुश्किल काम है। इसलिए हर प्रत्येक व्यक्ति अपने अनुसार चलता है। जितने में हमको दूसरा कोई मदद कर दे उतनी बात तो उसकी ठीक है, लेकिन जहाँ पर हमारे विचार से, हमारे व्यवहार से दूसरे का अंतर है, फिर वहाँ ज़्यादा लंबा चल नहीं पाता। इसलिए जो संबंध बनाते हुए हैं लोग, बहुत अगर उस संबंधों को बनाए रखने का प्रयास करें तो उनको समझौता करना पड़ता है, माने अपने मन को मार करके तब संबंधों को निभाया जा सकता है। क्योंकि दो हैं संबंध करने वाले, दोनों की अपनी अपनी अपेक्षाएं हैं। अब इनकी अपेक्षा इनसे टकरा रही, इनकी अपेक्षा इनसे टकरा रही, तो कभी हो ही नहीं पाएगा। इसलिए संबंध अगर संबंध बनाओ ही मत, बनाओ तो अपेक्षा मत करो। अपेक्षा करोगे तो अपेक्षाएं कभी पूरी होंगी नहीं, किसी न किसी रूप में उनमें कमी रही जाएगी, और जितनी कमी रहेगी उतना ही दुख आपको होगा।
ये बात है। तो खैर, ये थोड़ी सी चर्चा हमने कर दी, अपने अपने लोग आगे चलते हैं। अच्युतम केशवम राम नारायणम कृष्ण दामोदरम वासुदेव। वासुदेव भगवान का नाम आ रहा है। तो वासुदेव में क्या है? इसमें भी दो ही शब्द हैं, एक है वासु और एक है देव। जैसे राम नारायणम में था, कृष्ण दामोदरम में था, वैसे वासुदेवम में भी दो शब्द हैं। वासुश्चासौ देवः इति वासुदेवः। जो वासुदेव, इसमें भी कर्मधारय समास है। जो वासु है वही देव है, अथवा ऐसा देव जो वासु है। तो वासुदेव क्या है? तो दो व्युत्पत्तियां हैं। एक तो अपत्य अर्थ में, अपत्य अर्थ माने संतान के अर्थ में। तो वासुदेव, वसुदेव का जो पुत्र है वो वासुदेव है, सीधा अर्थ है। वसुदेवस्य अपत्यम पुमान वासुदेवः, जो वसुदेव का बेटा उसका नाम वासुदेव। सरल है, सहज है। और शास्त्रों ने वासुदेव शब्द के और भी अनेक अर्थ किए हैं। ब्रह्मवैवर्त पुराण के श्री कृष्ण जन्मखंड में बताया, वासः सर्वनिवासश्च विश्वानि यस्य लोमसु तस्य देवः परम ब्रह्म वासुदेव इति रीतः। वासः, वास माने निवास। तो ये जो <clears throat> Vasudev है, इसकी विशेषता क्या है? क्या इसकी विशेषता ये है कि ये बसता है। कहाँ बसता है? किस बस्ती में बसता है? कहा हर बस्ती में बसता है। ऐसी कोई बस्ती ही नहीं है जहाँ ना बसे। वासः, और ये, ये नहीं बसता, इसके में लोग बसते हैं, ये सबका निवास है। एक एक रोए में एक एक ब्रह्मांड लटके हुए हैं। रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड। इसके एक एक रोए में करोड़ों करोड़ ब्रह्मांड लटके हुए हैं, रहते हैं। इसलिए ये सर्वनिवास, इसका क्या नाम है? सर्वनिवास। सर्वनिवास होने के कारण इस देव को वासुदेव कहा जाता है। वासुदेव माने ऐसा देव, ऐसा देवता जो सब सर्वत्र व्याप्त हो, ऐसा कोई स्थान ही न हो जहाँ उसकी व्याप्ति ना हो।
उसका नाम वासुदेव। इसी तरह से कालिका पुराण ने कहा, सर्वत्रासौ समस्तंच वसत्यत्रेति वै यतः ततः स वासुदेवेति विद्वद्भिः परिगण्यते। विद्वान लोग इसको वासुदेव इसलिए कहते हैं कि सर्वत्रासौ, ये जो है सर्वत्र, और समस्तंच प्रत्येक में, बसती बसता है। बात वही कही, शब्दावली इनकी भिन्न है। ये सर्वत्र सब में निवास करता है, इसीलिए इसका नाम वासु, वासु हो गया। देव होने के कारण देव भी लगा दिया। तो ये वसति अस्मिन इति वासु, वासु सब में रहता है, इसीलिए इसका नाम वासु है। ऐसा देव वासुदेव कहलाया। पद्म पुराण के उत्तरखंड में बताया कि वसुदेवस्य जातोसौ वासुदेव सनातनः। अरे भाई, ऐसा अर्थ करने की जरूरत नहीं है, वसुदेव का पुत्र है इसीलिए वासुदेव का। तो बात क्या है, एक और दर्शन है कूर्म पुराण जिसका वर्णन करता है कि भगवान नारायण की चार विभूतियां हैं। उनमें से पहली है वासुदेव और तीन हैं शेष, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध। ये जो चार विभूतियां हैं, इन्हीं चारों विभूतियों के माध्यम से भगवान सब संसार में व्याप्त रहते हैं। एका भगवतो मूर्ति ज्ञान रूपा शिवामला वासु वासुदेवाभिधाना सा गुणातीता सुनिष्कला। भगवान की एक चार मूर्तियों में से एक मूर्ति ऐसी है जो ज्ञान रूपा है, सर्वज्ञ। सर्वज्ञ कैसे हैं? जो सब जगह रहेगा वही सब कुछ जानेगा। तो सब जगह रहने के कारण भगवान का एक गुण है सर्वज्ञ होना, वो सब जानते हैं। वेत्ति विद्याम अविद्यांच सब आच्यो भगवान इति। इसलिए भगवान कहे गए क्योंकि उनको इस संसार के प्रत्येक व्यक्ति की प्रत्येक बात पता है, प्रत्येक परिस्थिति पता है, प्रत्येक भावना पता है, प्रत्येक आचरण पता है। व्यक्ति को खुद अपने आचरण पता नहीं है। बहुत से लोग भूल जाते हैं कि मैंने किया था, बाद में याद दिलाओ तो कहते हैं अच्छा हमने ऐसा कहा था, ऐसा हमने किया था। तो हम खुद अपने आचरण भूल सकते हैं, लेकिन भगवान सब उनके पास रिकॉर्डेड है और रिकॉल कर लेते हैं, जब चाहें तुरंत आपका सब कुछ उनके सामने आ जाता है। तो ये जो सर्वज्ञ विशेष का, सर्वज्ञता का गुण है, उसी गुण को जो धारण करती है मूर्ति, उसी मूर्ति का नाम है वासुदेव, सर्वज्ञ मूर्ति। इसीलिए ज्योतिर्मठ में जो हमारा मठ प्रांगण है ज्योतिर्मठ का, नरसिंह मंदिर जिसको कहते हैं, उस मंदिर में भगवान वासुदेव विराजमान है।
क्योंकि भगवान शंकराचार्य जी चाहते हैं कि सर्वज्ञ इस पीठ पर आरूढ़ हो, अथवा जो आरूढ़ हो उसको सर्वज्ञता प्राप्त हो जाए। वो कैसे होगा? वासुदेव की आराधना से होगा। वासुदेव ही सब में व्यापक है, इसलिए उनकी आराधना से व्यापकत्व आएगा, अन्यथा एक देशी हो जाएगा। आचार्य जो है वो सबका गुरु है, सबके हित की कामना उसके मन में आनी चाहिए, केवल कुछ की, कुछ के मन की, कुछ की कामना, कुछ के हित की कामना, ये उचित नहीं होगा। इसलिए वासुदेव वसति वासं गच्छति इति वासुः, वास करे इसका नाम है वासु। और दिव क्रीड़ा विजिगीषा, ये जो सूत्र है दिव धातु है, वो अनेक अर्थों में होता है। क्रीडति खेलता है, खेलने अर्थ में धातु है दिव धातु। विजिगीषा, विजिगीषा माने जानने की इच्छा करता है, व्यवहार की इच्छा करता है, द्योतित होता है, स्तुति करता है, ये सब अर्थों में दिव धातु का प्रयोग होता है, उसी से देव शब्द बनता है। तो देव का मतलब है जो क्रीडति विजिगीषते व्यवहरति द्योतते स्तूयते मुमुक्षुभिः असौ देवः, उसी का नाम है देव। तो वासुश्चासौ देवश्च वासुदेवः, वासु और देव दोनों शब्दों को मिला दिया तो वासुदेव बन गए। छादयामि जगद्विश्वं भूत्या सूर्य इवांशुभिः सर्वभूताधिवासश्च वासुदेवस्ततः स्मृतः। भगवान खुद एक जगह पर बता रहे हैं कि लोग मुझे वासुदेव कह करके बुलाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे सूर्य सारे संसार को अपनी किरणों से आच्छादित कर देता है, उसी तरह से मैं भी अपनी माया से, माया शक्ति से समग्र विश्व को आच्छादित कर देता हूँ। इसलिए मुझे और सर्वभूताधिवासश्च, सर्वभूतों में अधिवास करता हूँ, इसीलिए मेरा नाम वासुदेव कह करके मेरे भक्त पुकारते हैं। अथवा वसनात् सर्वभूतानां वासुत्वात् देवयोनितः वासुदेवस्ततो ज्ञेयो योगिभिस्तत्त्ववादिभिः। योगियों और तत्व विवेचना करने वाले जो विद्वान हैं उनके द्वारा मेरे, मुझे वासुदेव इसलिए कहा जाता है क्योंकि मेरे दो गुण विशेष हैं। वसनात् सर्वभूतानां, सभी भूतों में, सभी प्राणियों में मैं बसता हूँ। और वासुत्वात् देवयोनितः, देव योनि में होने के कारण मुझे वासु भी कहते हैं। इसीलिए वासुदेवस्ततो ज्ञेयः योगी भी तत्ववादी भी, मुझे वासुदेव के नाम से पुकारा जाता है।
ये वासुदेवार्थ है, माने ऐसे परमात्मा का हम भजन कर रहे हैं जो एक व्युत्पत्ति है कि वसुदेव का पुत्र श्री कृष्ण, और दूसरी व्युत्पत्ति है कि वो परमात्मा जो सब में विराजमान रहता है, सर्वत्र विराजमान रहता है, सर्वदा विराजमान रहता है। तो सर्वदा विराजमान जो परमात्मा रहता है, सर्वत्र जो विराजमान परमात्मा रहता है, वो निर्गुण निराकार है। दो अर्थ इसलिए किए कि एक निर्गुण निराकार अर्थ और एक सगुण साकार। तो सगुण साकार जो है वही निर्गुण निराकार, जो सर्वत्र व्याप्त है वो कहीं भी हो सकता है, वही मथुरा में हो जाता है। कंस के अत्याचार से अपने माता पिता और लोगों, दूसरे लोगों को बचाने के लिए वही सर्वव्यापी परमात्मा, निर्गुण निराकार परमात्मा सगुण साकार के रूप में आ जाता है। कहाँ आता है? का वसुदेव के यहाँ देवकी के साथ। तो ये वसुदेव कौन थे भाई? तो बताया है कि बस वसुदेव जो है वो यदुवंशी थे। यदुवंशियों में एक शूर नाम के वीर हो गए। वो शूर जो थे उन्हीं की पत्नी का नाम था मारिशा। शूर और मारिशा के पुत्र वासुदेव, वसुदेव हुए। ये पांडवों के रिश्तेदार थे, कुंती के तो भाई ही लगते थे, और शिशुपाल की जो माता थी उसके भी भाई थे, और मथुरा में जो राजा थे उग्रसेन, उनके मंत्री थे। इनका देवक नाम के भोजवंशी की सात कन्याओं से विवाह हुआ, जिनमें सबसे प्रमुख थी देवकी, इसीलिए देवकी का नाम आता है। बाकी छह और हैं। सात कन्याओं से एक साथ इनका विवाह हुआ। उसी में रोहिणी है, जिनसे बलराम जी की उत्पत्ति हुई। तो वो सात कन्याएं वसुदेव को देवक ने ब्याह दी, जिनमें से देवकी प्रमुख थी। और आप लोग जानते ही हैं कि देवकी का विवाह जब हो गया तो कंस स्नेह प्रेम से रथ हाँकते हुए इनको विदा करा के लेके चला कि हम पहुंचा के आते हैं। और जैसे ही आगे बढ़ा आकाशवाणी हो गई, अरे जिसको लेकर के तू जा रहा है उसी के आठवें गर्भ से तेरी मृत्यु होने वाली है। इतना सुनते ही तो उसने सोचा कि मृत्यु को ज़्यादा देर तक बनाए बचाए रखना चाहिए नहीं। तलवार निकाल करके सोचा कि देवकी का ही वध कर दूंगा, जिसके आठवें गर्भ से मेरी मृत्यु होने की सूचना मुझे मिल रही है उस कारण को ही नष्ट कर देता हूं तो आठवां गर्भ कहाँ से आएगा। तो मारने के लिए खड़ा हो गया।
आप समझिए कि वसुदेव जी जो हैं वो कितने बड़े विद्वान होंगे। उन्होंने, वसुदेव जी ने ऐन मौके पर बात को संभाला। इतने सुंदर ढंग से ज्ञान की बात कही कि कंस जैसे व्यक्ति के मन में भी उनकी बात प्रवेश कर गई। जो व्यक्ति मृत्यु से भयभीत हो, अपनी बहन को विवाह के अवसर पर मारने के लिए उद्यत हो गया हो, उसको समझा लेना ये कोई छोटी बात नहीं। भागवत जी में लिखा है कि उन्होंने कहा, जब कंस देवकी को मारने के लिए चला तो वसुदेव जी ने कहा, श्लाघनीय गुणसूरैर्भवान भोजय संस्करः सा कथम भगिनीं हन्या स्त्रियमुद्वाह पर्वणि। अरे कंस, श्लाघनीय गुण, तुम तो बड़ी प्रशंसा के योग्य गुणों के धारक हो। उसकी प्रशंसा करने शुरू कर दी। तो प्रशंसा जो है वो मूर्खों पे कारगर है। मूर्खम छंदानुरोधेन तत्वार्थेन च पंडितम। नीति शास्त्र कहता है कि जो मूर्ख है उसकी तारीफ शुरू कर दो। चने के झाड़ पे चढ़ाना कहते हैं ना, कि चने पे झाड़ पे जो <laughs> मूर्ख है उनको प्रशंसा बड़ी प्रिय होती है। कुछ भी कहो उनको, इंद्र चंद्र भी कह दोगे तो शायद मान लेंगे कि हाँ हाँ मैं इंद्र ही चंद्र हूँ। लेकिन जो विद्वान है वो झूठी प्रशंसा सुनने से प्रसन्न नहीं होता। वो सोचता है कि ये चापलूस है, फालतू की बात करता है, कहाँ है मेरे अंदर ऐसे गुण जिनकी ये चर्चा कर रहा है। तो जब किसी विद्वान व्यक्ति की आप प्रशंसा करेंगे तो वो उसमें नहीं आएगा, आपकी प्रशंसा में नहीं आएगा। फिर वो ये भी अनुमान लगा लेगा कि ये आज प्रशंसा क्यों कर रहा है, जरूर इसका कुछ प्रयोजन है, ये सब आकलन कर लेगा, तो वो आपकी प्रशंसा से प्रभावित नहीं होगा। लेकिन मूर्ख वो आपकी प्रशंसा से जल्दी प्रभावित हो जाता है। तो वसुदेव जी ने ताड़ लिया कि कंस जो है मूर्ख है। अगर मूर्ख ना होता तो आकाशवाणी हुई और तत्काल के लिए कोई बात नहीं, आठवें गर्भ से। ये भी आकाशवाणी ने नहीं कहा कि इसके गर्भ से, भाई गर्भ होगा तो विवाह हो गया है, अब गर्भ जल्दी हो जाएगा, और गर्भ पैदा होने में नौ महीना लगता है, तो नौ महीने दस महीने बाद हमारी मृत्यु आ सकती है, तो दस महीना तो प्रतीक्षा कर लो। और यहाँ तो आठवां गर्भ कह रहे हैं, माने आठवें गर्भ का मतलब हर महीने, हर साल अगर एक एक गर्भ रहे तो भी आठ साल नौ साल लगता है। आठ नौ साल के बाद मृत्यु आने वाली है। अरे तुम लेकर के पहुंचाओ बहन को, पहुंचा करके विद्वानों को बुलाओ कि भाई ऐसी आकाशवाणी हुई है, आठ साल के बाद हमको खतरा है, उसका निवारण हम कैसे करें। पर्याप्त विचार विमर्श का आपके पास अवसर है, तो जब आपके पास पर्याप्त विचार विमर्श का अवसर है तो उसका लाभ लीजिए। लेकिन ये क्या कर रहा है, तत्काल ही तलवार निकाल करके मारने के लिए उद्यत हो जा रहा है। तो सहसा करी पाशे पछिताही, सहसा विदधीत न क्रियाम अविवेक परमा पदाम पदम विऋणुते ही विमर्श्य कारिण्यम गुणलुब्धा संपदः। सहसा विदधीत न क्रियाम, सहसा कोई क्रिया नहीं करनी चाहिए। अविवेक परमा पदाम पदम, जो अविवेक है बहुत बड़ी बड़ी आपत्तियों का आमंत्रण स्थान है। इसलिए विचार करके काम करने, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगारे आपनो जग में होत हंसाए, जग में होत हंसाए चित्त में चयन न आवे, कह गिरिधर कविराय, गिरधर कविराय, गिरधर कवि की कुंडलियाँ, वो कुंडलियाँ लिखते थे। ये भी एक कुंडलियाँ हैं, कुंडली है, कुंडलिया छंद है। तो वो कह रहे हैं कि बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, बिना विचारे नहीं करना चाहिए। आपके पास विचार का अवसर है, तो अगर कंस विद्वान होता, समझदार होता, तो अभी तत्काल ये सबके सामने इस अवसर पर तलवार निकाल के न खड़ा होता। आठ साल, नौ साल, दस साल के बाद ऐसा अवसर आएगा जब आठवां गर्भ होगा तब ना। लेकिन ये तत्काल कर रहा है, इसका मतलब मूर्ख ही है। माने उन्होंने तत्काल अनुमान लगा लिया और लगा करके छंदानुरोध शुरू कर दिया। श्लाघनीय गुणसूरैर्भवान भोज यशस्करः, अरे आप तो भोज वंश का यश बढ़ाने वाले हैं, आपके अंदर तो एक से एक प्रशंसनीय गुण है। आप जैसा व्यक्ति स कथम भगिनी मन्यात, वो कैसे अपनी बहन को कैसे मार सकता है, अबला को, वो भी बहन को, और वो भी विवाह के अवसर पर, जिस समय अभी अभी उसका विवाह हुआ है। और महाराज कंस सुन लो, ये तो ज्ञान की बात। मृत्युर्जन्मवताम वीर देहे न सह जायते। अगर मृत्यु के लिए इतना परेशान हो रहे हो तो मृत्यु का जन्म तो जन्म के साथ ही हो जाता है। जैसे ही आप जन्मते हैं वैसे ही आपकी मृत्यु भी जन्म ले लेती है।
और फिर वो घात लगाना शुरू कर देती है कि कितने दिन में कैसे कैसे इसको मारेंगे, पूरा योजना बना लेती है। और योजना बना के हर क्षण आपको मारती जाती है और अंत में एकदम मार देती है। हर क्षण तो आप मर रहे हैं, जो आपका पुराना शरीर है वो मर गया, नया शरीर आ गया, फिर पुराना। तो भगवान कितने जीवन आपको दे रहा है, हर क्षण आप मर रहे हैं और हर क्षण भगवान आपको नया जीवन दे रहा है। तो जैसे मृत्यु जो है आपके जीवन के साथ ही, जन्म के साथ ही जन्म ले लेती है। देहे न सह जायते अद्य वाब्द सतान्ते वा मृत्युर्वै प्राणिनाम ध्रुवः। चाहे आज कोई मर जाए, चाहे सौ साल के बाद मर जाए, लेकिन मरना तय है। इसलिए मरने के बारे में इतना आवेश क्यों? देहे पंचत्वमापन्ने देही कर्मानुगो वशः देहांतरमनुप्राप्य प्राक्तनम त्यजते वपुः। और सुनो कंस, मर जाने मात्र से कुछ समस्या नहीं है कि मर जाएंगे तो क्या होगा। जो लोग ये मानते हैं कि एक ही ज़िंदगी हमको मिली है, ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, जिनका ये नारा है, उनको चिंता करने की ज़रूरत है कि मर जाएंगे तो क्या होगा, फिर तो ज़िंदगी मिलनी नहीं है। हमारा, हम तो सनातन धर्मी हैं, हमारे यहाँ तो वासांस जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि। जैसे पुराना हो जाने पर कपड़े को हम निकाल के फेंक देते हैं और नया धारण कर लेते हैं खुशी खुशी, ऐसे ही हम लोग पुराने शरीर को छोड़ के नया धारण कर लेते हैं। ये तो हमारे लिए कपड़ा बदलना है और नया कपड़ा मिलने वाला है। तो पुराने कपड़े को छोड़ करके जिसको नया मिल रहा हो उसको किस बात का दुख है, काय का आवेश है? अरे एक, एक मृत्यु हो जाएगी तो दूसरा जन्म मिल जाएगा। देहांतरम अनुप्राप्य, और सुनो, ऐसा नहीं है कि जब हम मर जाएंगे तब हमको दूसरा जन्म मिल जाएगा। पहले दूसरा जन्म तय हो जाएगा तब ये वाला हमको छोड़ना है। नियम यही है, तृण जलों का न्याय। जैसे इल्ली जब चलती है तो एक तिनके पर आधा शरीर रख करके दूसरे तिनके पे आधा ले जाती है, जब दूसरे पे आधा चला जाता है तब पीछे वाला छोड़ती है। अरे इल्ली की क्या बात करते हैं हम और आप क्या करते हैं, पहले एक पैर उठाते हैं, दोनों नहीं उठाते, दो पैर हैं हमारे पास चलने के लिए, तो हम चाहें तो दोनों एक साथ उठा सकते हैं, लेकिन हम उठाते हैं क्या? नहीं उठाते, एक उठाते हैं। अरे भैया ये क्यों उठाते हो? क्या इसलिए उठाते हैं कि आगे पता नहीं अवसर पैर जमने का रहा कि ना रहा, इसलिए एक ही उठाते हैं। एक उठा के पहले एक जगह जमा लेते हैं, जब देखते हैं कि यह जम गया तब पीछे वाला उठाते हैं। तो जब हम इस तरह से कार्य करते हैं तो ये प्राकृतिक कार्य है। इसी तरह से जब हमारा एक शरीर दूसरा तय हो जाता है तब इसमें से प्राण निकलते हैं और निकल के उसमें चले जाते हैं। इसलिए इसमें क्या है आपको कंस महाराज, आपका मरने का जब समय आएगा तो पहले ही एक जगह तय हो जाएगी कि इस शरीर में आपको जाना है, तब इस शरीर से प्राण आपके निकलेंगे, इसलिए आप चिंता मत करिए। व्रजंस्तिष्ठन् पदैकेन यथैवेकेन गच्छति यथा तृणजलूकैवं देही कर्मगतिं गतः। स्वप्ने यथा पश्यति देहमीदृशं मनोरथेनाभिनिविष्टचेतनः दृष्टश्रुताभ्यां मनसानुचिन्तयन् प्रपद्यते तत्किमपि ह्यपस्मृतिः। तो <clears throat> यतो यतो धावति दैवचोदितं मनोविकारात्मकमापपञ्चसु गुणेषु मायारचितेषु देह्यसौ प्रपद्यमानः सह तेन जायते। <clears throat> ज्योतिर्यथैको वदक यथैवोदकपार्थिवेष्वदः समीरवेगानुगतं विभाव्यते एवं स्वमायारचितेष्वसौ पुमान् गुणेषु रागानुगतो विमुह्यति। तस्मान्न कश्चित् तस्मान्न कस्यचिद्द्रोहमाचरेत् स तथाविधः आत्मनः क्षेममन्वीक्षन् द्रोग्धुर्वै परतो भवान् भयन्। एषा तवानुजा बाला कृपणा पुत्रिकोपमा हन्तुं नार्हसि कल्याणीमिमां त्वं दीनवत्सलः। ये सब ज्ञान उन्होंने कर्ण कंस को बताया और कहा कि अब देखा कि ज्ञान का भी बहुत प्रभाव नहीं पड़ रहा है, क्योंकि ज्ञान भी तो समझदार को काम करेगा। तब उन्होंने अपनी साख का सहारा लिया कि अब अपने साख का सहारा हम लेते हैं। बोले, ये सा तवानुजा, ये तुम्हारी छोटी बहन है, बाला अभी छोटी उम्र भी इसकी है, कृपणा बेचारी कांप रही है, पुत्रिकोपमा, ये तो बहन कहना दूर की बात है, ये तो पुत्री की तरह से है। हम तुम नारहसि कल्याणीम, इस कल्याणी को बेचारी तुम्हारा कल्याण चाहती है, इसको तुम मारना उचित नहीं होगा। इमाम त्वम दीन वत्सलः, ये बेचारी कल्याणी है, आपके कल्याण की कामना कर रही है, आपसे द्वेष कर नहीं रही, और आप दीन वत्सल हैं, तो आप इसको कैसे मार सकते हैं, मत मारिए। लेकिन वो मारने, मानने वाला कहाँ था। उसने कहा ना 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 ना, ये ज्ञान ध्यान हमको मत बताओ, अपनी मृत्यु को सामने देख करके कौन उसको छोड़ना चाहेगा, मैं तो मारूंगा। तो वसुदेव जी ने फिर पैंतरा बदला। उन्होंने सोचा कि अब क्या करें, तो उन्होंने सोचा कि मृत्यु तो तय है देवकी की, हो सकता है देवकी के बाद हम लोगों को भी मार दे, अब हम क्या करें। तो उन्होंने सोचा कि टालना चाहिए, पहले अभी तो टले मामला, फिर देखा जाएगा, तब तक कुछ न कुछ रास्ता निकलेगा।
मृत्युर्बुद्धिमता मतापोह्यो यावद बुद्धि बलोदयम। मृत्यु को टालने की कोशिश करनी चाहिए कि पहले टल जाए, टलने के बाद फिर कुछ न कुछ रास्ता निकल जाता है। तो उन्होंने कहा कि महाराज ऐसा है कि आप को बच्चे से खतरा है ना, वो बच्चा हम ला के आपको दे देंगे, वचन है हमारा। साख का उपयोग किया। ये बात कंस को जच गई। उसने सोचा कि इसको देवकी को अगर मारता हूँ तो बड़ी अपकीर्ति होगी मेरी, साक्षात मृत्यु को जब मारूंगा, देवकी से तो है नहीं, लोग यही कहेंगे कि भाई देवकी थोड़े मारने वाली थी, देवकी को तुमने क्यों मारा, जो तुमको मारने वाला था उसको मारो ना। तो ये जो कह रहे हैं कि मैं वो बच्चा ही ला के दे दूंगा, तो बच्चे को मारना भी सरल होगा और उसको मारने से हमारी अपकीर्ति नहीं होगी कि भाई हम वो मृत्यु थी हमारी, देवकी थोड़े मृत्यु है, देवकी का बालक मृत्यु बनेगा, इसलिए उसको मारने में हमको कोई अपकीर्ति भी नहीं होगी। तो मान गया। तो वसुदेव जी अगर विद्वान न होते, बुद्धिमान न होते, प्रज्ञावान न होते, किस समय क्या करना चाहिए अगर ये ना जानते तो, तो ऐसे भगवान वसुदेव के घर में आविर्भूत हुए। ये कोई सामान्य नहीं थे वसुदेव जी। ये जो है पृश्निगर्भ, माने पहले सुतपा और पृश्नि, इनकी जोड़ी थी। दोनों ने मिलकर के भगवान को अपना पुत्र बनाएंगे ऐसा कह करके तप किया। और तपस्या करने पर भगवान प्रकट हुए। कहा क्या चाहते हो? कहा आपको पुत्र के रूप में हम देखना चाहते हैं, आप हमारे पुत्र बन जाइए। तो भगवान ने कहा अरे पुत्र बनने से तो बड़ा प्यार मिलता है, लाड़ प्यार मिलता है, तो हम लाड़ प्यार चाहिए हमको। बोले एक बार नहीं, तीन तीन बार मैं तुम्हारा पुत्र बनूंगा। तो पृश्नि और सुतपा प्रसन्न हो गए, प्रसन्न हो गए। उनके घर में पृश्निगर्भ के रूप में भगवान ने अवतार धारण किया, जिन्होंने ध्रुव लोक का निर्माण किया, जिसमें बाद में ध्रुव जी जाकर के रहे। भगवान का अवतार पृश्निगर्भ के नाम से जाना जाता है। उसके बाद यही लोग कश्यप अदिति के रूप में बने। तो कश्यप अदिति के यहाँ वामन के रूप में भगवान ने अवतार धारण किया, और वही लोग फिर देवकी और वसुदेव के रूप में अवतरित हुए, जिनके यहाँ भगवान श्री कृष्ण बन करके तीसरी बार आए। वो हैं ये सुतपा और पृश्निगर्भ पृश्नि, ये वसुदेव देवकी बने हुए हैं, तो इनके यहाँ भगवान आने वाले हैं। भगवान कश्यप जो हैं उनको शाप हो गया था ब्रह्मा जी का, भगवान को, और उसी शाप के कारण उनको ब्रह्मा जी ने शाप दे दिया तो चरवाहे के घर में वसुदेव को जन्म लेना पड़ा। ये एक अलग कथा है, हरिवंश पुराण में कथा आई है कि कश्यप जी यज्ञ कर रहे थे तो उनको एक गाय की आवश्यकता थी जिससे दूध और घी, दही, पंचामृत आदि बनाने के लिए मिल जाए, हवन करने के लिए घी मिल जाए। तो उन्होंने वरुण जी से गाय मांगी कि भाई एक अच्छी गाय हमको दे दीजिए जो हमारे यज्ञ के काम आए। तो उन्होंने एक अच्छी दुधारू गाय बढ़िया वाली कश्यप जी को दे दिया, लेकिन शर्त रख दी कि जब तक आप यज्ञ के लिए आपने मांगा है तो जब तक आपका यज्ञ चलेगा तब तक के लिए मैं दे रहा हूँ। कश्यप जी ने कहा ठीक है, अब ले लिया। अब जब तक यज्ञ उनका चलता रहा तब तक वो आराम से गाय का प्रयोग करते रहे। और जब यज्ञ उनका पूरा हो गया तो वरुण जी आए कि भाई अब तुम्हारा यज्ञ पूरा होगा, हमारी गाय वापस करो। कश्यप जी के मन में लोभ आ गया कि भाई अब गाय कैसे वापस करें, इतनी बढ़िया गाय है, सारी आवश्यकताओं की पूर्ति इसी से हो जाती है। तो उन्होंने कहा भाई देखो वरुण, कैसी बात करते हो, का शर्त की बात कर रहा हूँ, शर्त यही थी कि जब तक यज्ञ चलेगा तब तक के लिए गाय दे। अरे ब्राह्मण को कोई चीज़ दे के वापस ली जाती, तुमने ब्राह्मण को गाय दे दी, अब वापस लोगे, ये तो ठीक नहीं है। तुम्हारा लेना भी ठीक नहीं है और हमारा देना भी ठीक नहीं है, हम तुमको क्यों पाप में डालें, इसलिए अभी गाय हमारे पास रहेगी। अब वरुण देवता ने कहा भाई ये तो गलत है, शर्त जो हुई थी तदनुसार होना चाहिए। बोले नहीं, ब्राह्मण को दे देने के बाद लेना नहीं चाहिए। तो मुकदमा चला गया ब्रह्मा जी के पास। वरुण देवता गए, कहा कश्यप जी को हमने ऐसे ऐसे गाय दी थी, अब वो वापस नहीं कर रहे हैं। तो ब्रह्मा जी ने ये शाप दे दिया कि कश्यप तुम्हारी इतनी प्रीति है गायों में, तो जाओ अब तुम गाय चराओ। तो इसीलिए क्षत्रिय कुल में उत्पन्न होकर के भी गाय चराने वाले बन गए वसुदेव जी। और इसीलिए नंद से उनका संबंध था। नंद जो है वो वैश्य थे, ये लोग क्षत्रिय थे, लेकिन क्षत्रिय होकर के भी गायों में इनकी प्रीति थी, इसीलिए नंद से इनका व्यवहार चलता था। इसीलिए जब कठिन समय आ गया तो इन्होंने अपनी पत्नियों को नंद जी के यहाँ रख दिया, और जब बेटा ये आठवां उत्पन्न हुआ तो इसको भी नंद के यहाँ ले जा करके रख दिया इन्होंने। तो आनंद जो है वो गाय वहाँ पर चलती थी। तो ये इस तरह से ब्रह्मा जी का शाप इनको हुआ, जिसके कारण कश्यप ऋषि ही वसुदेव के रूप में आए थे।
उन वसुदेव के यहाँ जो अवतार हुआ भगवान का, उसी का नाम है वासुदेव। तो ये अच्युतम केशवम राम नारायणम कृष्ण दामोदरम वासुदेवम, इनका वासुदेव के रूप में भी भजन करना चाहिए, ऐसा कह करके भगवान shankaracharya वासुदेवम भजे, ये इस स्तोत्र में कह रहे हैं। अब आगे श्रीधरम माधवम जो भी आएगा उसकी चर्चा करेंगे। आज समय यहीं पर विराम लेने के लिए कह रहा है, उसकी बात मान करके विराम ले रहे हैं। शिव शिव शंभो हर हर महादेव।
शिव शिव शंभो हर हर महादेव।
धर्म की अधर्म का, प्राणियों में विश्व का, गो माता की गो हत्या, जगत गुरु shankaracharya भगवान की नमः पार्वती पतये हर हर महादेव।